नमस्कार दोस्तों और किसान भाइयों, मैं भाई आपका स्वागत करता हूं kheti K video में। तो किसान भाइयों, आप जैसे देख रहे हैं, मैं आज आपको थायोमेथोक्सम 25% डब्लूजी, ये आपके धानुका का अरेवा इस नाम से आता है। तो आज इस insecticide का मैं आपको प्रयोग बताने वाला हूँ, एक प्रयोग करने का सही तरीका बताने वाला हूँ और कौन-कौन से रोगों में यह कारगर है उसके बारे में भी बताऊँगा। तो इस वीडियो में अंत तक बने रहें और थायोमेथोक्सम 25 डब्लूजी का सही उपयोग आप जानें इस वीडियो में। तो चलिए बिना देर के हुए वीडियो को शुरू करते हैं। तो आप देख रहे हैं जैसे किसान भाइयों, ये इसमें थियामेथोक्सम 25% डब्लूजी अर्थात वेटेबल ग्रेनुअल फॉर्म में है, अर्थात ये दानेदार में आता है, लेकिन ये वेटेबल अर्थात वाटर में पूरी तरह से घुलनशील है। तो किसान भाइयों, यह आपका एक सिस्टमेटिक insecticide है। तो किसान भाइयों, जैसे हमारे insecticide या फंजीसाइड दो तरह के आते हैं, एक सिस्टमेटिक और एक कॉन्टैक्ट। तो इन दोनों का जब हम प्रयोग करें तो इससे पहले हम अपने जो फसलों में लगने वाले रोग की स्थिति परिस्थिति को उसको समझ लें कि उसमें किस तरह से कीट लगे हैं। क्या होता है कि जो सिस्टमेटिक होता है वह पत्तियों में जैसे वो दवा पड़ती है, उसके बाद वह उसके पत्तियों द्वारा अवशोषित कर ली जाती है, फिर वह उस पौधे के पूरे आपके पौधे में फैल जाती है, अंदर अंदर अंतर प्रवाही रहती है। तो फैल जाने के बाद वो पूरे पौधे में, तो जैसे उसमें कीट कहीं भी अगर रहते हैं तो वो उनके तंत्रिका तंत्र को प्रभावित करती है और वो ख़त्म हो जाते हैं। और जो आपका कॉन्टैक्ट फंजीसाइड आता है तो उसमें जैसे जिन हिस्सों में पौधे के दवा पड़ती है उन्हीं हिस्सों में कीट जैसे जाते हैं, तब उनको वह ऊपरी तौर पे ही ख़त्म कर पाती है, वह पौधे के अंदर या उनके तंत्रिका तंत्र में वो प्रवेश नहीं करती है। तो इस तरह से हम अगर देखेंगे जैसे पौधे के जैसे पत्तियां अगर बारीक हैं और उसमें ऊपरी हिस्से के साथ साथ आपके निचले वाले हिस्से में अगर कीट ज़्यादा लगे हुए हैं, क्योंकि जब हम स्प्रे करते हैं तो ज़्यादातर पत्तियों के ऊपरी हिस्से में ही दवा पड़ती है और उसके निचले हिस्से में दवा नहीं पड़ पाती है। तो ऐसी स्थिति में हम सिस्टमेटिक insecticide या फिर फंजीसाइड का प्रयोग करें। तो इसी तरह से किसान भाई, जो आपका ये अरेवा थायोमेथोक्सम 25% डब्लूजी, यह आपका एक सिस्टमेटिक insecticide है। अब इसका प्रयोग हम कौन-कौन से रोगों में कर सकते हैं, तो आपके जैसे माहू हो गए, तेला, चेपा और इस तरह से रस चूसा किल्लियाँ, इस तरह से अगर आपकी फसलें प्रभावित हैं तो उसमें इनका इस दवा का असर अच्छा देखा गया है। और ख़ासकर अगर आप माहू में हैं तो उसके लिए तो आप सिस्टमेटिक ही लें, क्योंकि वह माहू क्या बहुत ही बारीक होते हैं और वह पत्तियों के निचले हिस्से में रहते हैं, तो ऐसे के में सिस्टमेटिक insecticide ज़्यादा बेहतर होता है। अब इसकी हम अगर मात्रा की बात करें तो आप इसको पर एकड़ 50 से 60 ग्राम तक ले सकते हैं। अगर रोग बहुत ज़्यादा है, बहुत ज़्यादा भयावह स्थिति में पहुंच गया तो आप 80 से 90 ग्राम पर एकड़ कर सकते हैं, जिसको आप लगभग 150 लीटर पानी में घोल बनाकर और फिर उसको स्प्रे कर दें। तो इस तरह से थायोमेथाक्सम आपका डब्ल्यू जी ये एक असरकारक फंजी insecticide है। तो देखिए किसान भाइयों, ये दवा आपकी इस तरह से ग्रेनुअल फॉर्म में आती है, जिसको आप पानी में डालेंगे तो ये पूरी तरह से घुल जाता है। बाकी किसान भाइयों, मैं थोड़ी आपको दिखा दे रहा हूँ, जैसे ये सरसों की आपको देख रहे हैं फसल है, तो अभी ये लगभग महीने भर की फसल है। अब इसमें जैसे माहू का प्रकोप है, तो आप देखेंगे कि इसके पत्तियों के ऊपरी सिरे में आपको एक कीट नज़र नहीं आएगी, लेकिन अगर आप इसको पीछे करके इनके पत्तियों में देखेंगे तो इस तरह देखिए, इस तरह से यहाँ पे, तो इस तरह पीछे साइड इनके कितने सारे कीट चिपके हुए हैं छोटे-छोटे आपको। तो इस तरह से अब अगर हम स्प्रे करेंगे तो दवा तो इसके ऊपरी हिस्से में पड़ेगी, ये पत्तियों के ये ऊपरी वाले हिस्से में। तो अगर कांटेक्ट insecticide का हम प्रयोग करेंगे तो उस वह उतना ज़्यादा असर ना दिखा पाएगा, क्योंकि जो इसके पिछले सिरे में जो हैं कीट वो ख़त्म ना हो पाएंगे। लेकिन सिस्टमेटिक जो अगर हम लेते हैं insecticide तो वह इन पौधे के पूरे शरीर में, अर्थात इनकी पूरे तंत्रिका तंत्र में वह फैल जाएगी। और उसके बाद जैसे इनमें जो एक कीट लगे हुए हैं इनके पिछले हिस्से में, तो वो भी जैसे इनका रस चूसेंगे तो उनका तंत्रिका तंत्र प्रभावित होगा और वह ख़त्म हो जाएंगे। तो इस तरह से आप फसलों में किस तरह की परिस्थिति है, उनका कीट किस तरह से है, तो उस हिसाब से आप अगर आप दवा का चुनाव करते हैं तो वह बेहतर होता है। तो ये आपका थायोमेथोक्सम आपका 25% डब्लूजी, तो आज हम इसका यही माहू कंट्रोल के लिए प्रयोग करने वाले हैं। तो ये जानकारी आपको कैसी लगी कमेंट सेक्शन में अवश्य बताएं, और हमारे चैनल पर नए हैं तो कृपया सब्सक्राइब करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद।